नमस्कार भाई वेनो मेरा नाम डॉक्टर आशीश कुमार मत्यल है मैं कंसल्टेंट साइकेटिस्ट डी अडिक्शन स्पेशलिस्ट एंड साइको सेक्शल प्रॉब्लम स्पेशलिस्ट हूँ और मैं दस साल से जादा प्रैक्टिस में हूँ तो भाईो आज हम डिसकस करेंगे सीजोफरिनिया की बीमारी के बारे में जो कि एक बहुत बड़ी और खतरनाग बीमारी है और इस बीमारी के अगर लच्छन आप पहले से ही पैचान ले या जल्दी पैचान ले पेचेंट का इलाज जल्दी चालू हो जाए तो टीट्मेंट का आउटकम अच्छा होता है तो आएए स्टार्ट करते हैं तो भाईयो सबसे पहले अगर सीजोफरिनिया की बीमारी का सिम्टम देखें तो पेचेंट एक इमेजिनरी वर्ड में रहता है वो नहीं मानता की वो बीमार है वो अपने ही किसी थौट्स में खोग रहता है और इसके अगर हम में सिम्टम की बात करें तो उसमें थौट्स में कुछ पेचेंट के बदलाव आ जाता है थौट्स में उसको मैंली डेलुजेंस होते हैं Delugence का मतलब है False from Unsequable Belief, कि patient कुछ गलत विचार बना लेता है समाज में और उसको वो विचार बिलकुल सही लगते हैं, जैसे एक होता है Delugion of Persecution, कि मतलब लोग उसके खिलाफ हैं, लोग उसके खिलाफ हैं, उसके साजिश कर रहे हैं, पहले तो जैसे वो बोलता है कि office में लो लेकिन फिर वो शक घर पे भी ऐसा करने लग जाता है, या पड़ोसियों के बारे में शक करने लग जाता है, जो घर बाले पैचानते हैं कि real में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन इसको ये शक हो रहा है, तो फिर उनको लगता है कि वास्ता में कुछ परिशानी है, एक होता है Delug of reference, reference मतलब patient को ऐसा लगता है कि सारी चीजे उससे ही related है, या उसके लिए ही या उसके against में की जा रही है, जैसे कि एक मेरा patient था, वो office में काम करता था, तो वो कहता था कि sir कि मैं office जाता हूं, तो मेरा जो guard है, वो आपस में बात करते हूं, मेरे बारे में ही बात करते हैं, फ क्यों वो मेरे बारे में ही discussion कर रहे हैं, तो इस तरह से patient को reference, delusion of reference, इसका शक होने लगता है कि लोग उसके बारे में ही बात कर रहे हैं, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि thought broadcast एक phenomenon होता है कि मेरे जो thoughts हैं, दूसरे लोगों को पता चल ला है, कि मेरे बिना बताई है, तो ऐसा उनको doubt होता है, किसी किसी को doubt होता है कि thought insertion, कि मेरे दिमाग के अंदर बाते डाली जा रहे हैं, ये जो विचार हैं, वो मेरे नहीं है, दूसरे लोग अपने विचार मेरे अंदर डाल रहे हैं, तो भायों इन thoughts की बिमारी से patient बड़ा ही परिशान रहता है, और काफी बार घ बेटा ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये thoughts इतने strong होते हैं, कि patient समझ नहीं पाता, और वो उन्हीं पर बिलीव करने लग जाता है, इसके इलाबा जो सीजोफरिनिया की बीमारी में हम देखते हैं, कि कुछ perceptions में problem होती है, जो की mainly होती है, hallucination, hallucination का मतलब है कि patient को कुछ ऐसी perception होन जो real में नहीं है, अब perception या कुछ जो भी चीज हम महसूस करते हैं, या तो हम कान से करते हैं, या आख से करते हैं, या नाख से करते हैं, तैस्ट करके करते हैं, और अगर कोई भी ऐसा stimuli available नहीं है, जैसे कि अवाज है, कोई आवाज आनी रही है, हमको सुनाई देती है, तो audit प्रजाम को फिल करें कुछ तैक्टाय ऐ नहीं the टेकटाईल ऐलोश्नेश्न हो गया कुछ हम सूंड पा रहे हैं जो एक्टुल में नहीं जिसकी स्मेल आ निया तो वह और차volle है है क्व rights हो गई और अगर कुछ टेश्ट आज तो टेश्ट related hallucination हो गई तो सीजोफेनिया में सबसे common hallucination होती है वो है auditory hallucination बाकी सारी hallucinations कुछ organic illness होती है और कुछ substance abuse के withdrawal होते हैं या intoxication होते हैं उसमें होती हैं तो हम auditory hallucination की man बात करेंगे आज तो उसमें patient को लगता है कि लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं तो patient का सारा ध्यान काफी बार उन्हीं आवाजों में रहता है काफी बार patient को लगता है कि लोग उसके against में बाते कर रहे हैं काफी बार patient को लगता है कि कहीं से instruction आ रहे हैं जिनको हम commanding hallucination बोलते हैं और patient मजबूर हो जाता है उनको follow करने में जिससे काफी बार patient नाने चले जाते हैं उनको hallucination आई नाने चले जाओ काफी बार hallucination आई कि हसने लग जाओ या खड़े हो जाओ कुछ-कुछ बार serious commanding hallucination होती है कि patient को आवाजे बोल देती है कि कूच जाओ तो patient कूद भी जाता है first floor से जैसे कूद गया या इद्दम भागने लग गया कि भागने लग जाओ तो ये commanding hallucination होती है तो ये delusions and hallucination होने से patient का behavior काफी बदलने लग जाता है तो सबसे पहली बात है delusion और hallucination patient के लिए एक सच्चाई है जो उसके brain में neurotransmitter imbalance होता है जैसे की dopamine का imbalance होता है जिससे की patient hyper sensitive हो जाता है और जो stimuli normal person के लिए कोई value नी रखते वो ज़्यादा value करने लग जाते है patient के लिए तो जिससे उसको शक्की, वहम की या hallucinations की परिशानी होने लग जाते है dopamine बढ़ने से तो अगर आप उसको patient को counsel करेंगे कि ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ सुनाई नहीं दे रहा है दिखाई नहीं दे रहा है तो patient विश्वास नहीं करता है क्योंकि वो सब mental level पे हो रहा है neurotransmitter level पे हो रहा है आप कैसे भी उसको समझा लिजे कि कोई आपके अगेंश्ट में नहीं है कोई आपके लिए बाते नहीं कर रहा है patient नहीं समझेगा in fact इसका उल्टा प्रवाब पढ़ता है patient को लगता है कि घरवाले उसको समझ नहीं रहे है तो पहली बात घरवालों को ये ध्यान रखना है कि आपको patient को ज़्यादा समझाना नहीं है आप ऐसे कर सकते हैं कि उस चीज को नहीं accept करें नहीं reject करें जैसे patient को अगर डल लग रहा है कि लोग उसने बुला ममी मेरे पीछे लोग पढ़े हुए हैं मैं क्या करूँ तो आप एक reassurance दे सकते हैं कि बेटा गभराव मत हम और तुमारे पापा तुमारे साथ हैं तो मैं कुछ नहीं होगा तो patient को थोड़ा relaxed feel होगा अगर same time पर आप बोल देते हैं अरे ऐसा कुछ नहीं है कोई तुमारे पीछे नहीं है ये सब तुमारे मन का वहम है तो patient को लगेगा ये बिल्कुल मुझे नहीं समझ पा रहे है और ये मुझे cooperate नहीं कर रहे है तो काफी बाद patient को घरवालों के ही against शक हो जाता है कि ये घरवाले भी मिले हुए हैं और ये मेरे against हैं तो सबसे पहले हमें reassurance भी patient को देना होगा और जो delusion hallucination है अगर हम समझ गए उनको की delusion hallucination है तो हम patient को जल्दी doctor के पास भी ले जा पाएंगे तो जैसे हम बात कर रहे थे patient का behavior change हो जाता है अगर मालो सबसे simple तरीका है behavior समझने का patient का कि आप imagine करो जैसे patient को शक हो रहा है कि लोग उसको मारना चाते हैं तो आप imagine करो कि आपको लोग मारना चाते हैं तो आप कैसे behave करोगे कि आप डड़ जाओगे बहुत आप हमेशा टेंशन में रहोगे तो patient के expression भी टेंशन में रहते हैं उसको doubt होने लगता है कि कहीं उसकी कोई watch तो नहीं कर रहा उसको मारने की planning के लिए तो उसको camera का doubt होता है कि इधर उदर camera तो नहीं लगे हुए वो road पे जा रहा है तो उसको गाड़ियों पे doubt होता है कि गाड़ियों उसको follow तो नहीं कर रहे हैं कि कोई आए और उसको मार दे तो वो बहुत डरा हुआ सहमा हुआ रहता है एक हमारा patient था उसने क्या किया कि अपने घर में जो tube lights थी उसपे अकभार लगा दिये उसपे close लगा दिये कि भई इनमे camera लगे हुए ये मुझे monitor कर रहे है एक patient था उसको लगता था कि ये mobile है mobile से उसकी tracking हो रही है तो उसने अपने सारे mobile तोड़ दिये गुसे में आके कि भई ये मेरी tracking कर रहे है तो इस तरह के behavior changes आ जाते है patient का mood बदल जाता है उसको ज़्यादा खुशी ज़्यादा गम feel नहीं होता जिसको हम restricted या blunted effect भी बोलते है तो इस तरह का patient का behavior मूड भी बदल जाता है अब patient डरा हुआ रहता है तो काफी पर patient की नीम भी disturb हो जाती है patient सो नहीं पाता और क्योंकि hallucination हो रही है patient अब आजे उसको आती रहती है तो patient अपनी ही दुनिया में खोया रहता है तो एक तरह से वो एक imaginary word में पहुँच जाता है कि वो अकेले बैठा हुआ है अब आज जो पे focus कर रहा है तो इस तरह के सीजोफरीनिया में symptom आते है और करीब अगर हम population की बात करें तो सीजोफरीनिया काफी common है कम से कम 1% population को सीजोफरीनिया की बीमारी है और worldwide 1% population को अगर हम हिंदुस्तान की बात करें अगर इसकी 100 करोण population अगर हम लेके चलते हैं तो 1 करोण लोगों को सीजोफरीनिया की बीमारी है जो की एक बहुत बड़ा burden है सीजोफरीनिया का उपचार नहीं था तो patient काफी violent हो जाते थे अपने symptoms की वज़े से तो उनको mental hospital में भी रखना पड़ता था लेकिन आज कल सीजोफरीनिया का बहुत अच्छा उपचार available है जिसके बारे में हम next वीडियो में discuss करेंगे और जिसका link में description में आपको दे दूँगा तो भाईयों आज हमने discuss किया सीजोफरीनिया के बारे में कि उसके common symptoms क्या होते हैं उसकी वज़े क्या होती है patient किस तरह से present करता है सीजोफरीनिया को और किस तरह की तकलीफे patient को जिलनी पड़ती है तो भाईयों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको like करिए और अगर आपको लगता है कि किसी को ऐसे symptom है किसी आप जानने वाले को पैचानते हैं कि ये वीडियो उसकी help कर सकता है तो प्लीज इसको share करिए और इस channel को subscribe जरूर करिए जिससे कि जो मैं future में वीडियो डालूँगा वो सबसे पहले आपको मिलेगा धन्यवाद जय हिंद